ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे Vastu Gyan Ganga यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको shani pradosh vrat की कथा सुना रहा हूँ। इस कथा के सुनने से हर प्रकार के मनोरथ पूरे हो जाते हैं। घर में भरपूर धन आता है, भगवान शिव और माता पार्वती का आशीर्वाद प्राप्त होता है। साथ ही शनिदेव सभी राशियों को अपनी कृपा दृष्टि से धनवान करते हैं। shani pradosh vrat की पौराणिक कथा के अनुसार प्राचीन काल में एक नगर में एक सेठ रहता था। सेठ जी के घर में हर प्रकार की सुख सुविधाएं थी, लेकिन संतान नहीं होने के कारण सेठ और सेठानी हमेशा दुखी रहते थे। काफ़ी सोच विचार करके सेठ जी ने अपना काम नौकरों को सौंप दिया और खुद सेठानी के साथ तीर्थ यात्रा पर निकल पड़े। अपने नगर से बाहर निकलने पर उन्हें एक साधु मिले जो ध्यान मग्न बैठे थे। सेठ जी ने सोचा क्यों ना साधु से आशीर्वाद लेकर आगे की यात्रा शुरू की जाए। सेठ और सेठानी साधु के निकट बैठ गए। साधु ने जब आंखें खोली तो उन्हें ज्ञात हुआ कि सेठ और सेठानी काफ़ी समय से आशीर्वाद की प्रतीक्षा में बैठे हैं। साधु ने सेठ और सेठानी से कहा कि मैं तुम्हारे दुख जानता हूँ, तुम shani pradosh vrat करो, इससे तुम्हें संतान का सुख प्राप्त होगा। साधु ने सेठ सेठानी को pradosh vrat की विधि बताई और शंकर जी की वंदना भी बताई। हे रुद्रदेव शिव नमस्कार, शिव शंकर जगत गुरु नमस्कार, हे नीलकंठ सुर नमस्कार, शशिमौली चंद्र सुख नमस्कार, हे उमाकांत सुध नमस्कार, उग्रत्व रूप मन नमस्कार, ईशान प्रभु तुम नमस्कार, विश्वेश्वर प्रभु शिव नमस्कार। दोनों साधु से आशीर्वाद लेकर तीर्थ यात्रा के लिए चल पड़े। तीर्थ यात्रा से लौटने के बाद सेठ और सेठानी ने मिलकर shani pradosh vrat किया, जिसके प्रभाव से उनके घर एक सुंदर लड़के ने जन्म लिया। pradosh vrat वाले दिन जो व्यक्ति भगवान शिव की आराधना करते हैं उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। pradosh vrat वाले दिन भगवान शिव की आराधना करनी चाहिए। साथ ही भगवान शिव का पंचामृत से अभिषेक करें। सायंकाल के समय भगवान शिव की पूजा करें। बेलपत्र, भांग, धतूरा आदि चीज़ें भगवान शिव को अर्पण करें। भगवान शिव के सामने दीपदान करना चाहिए, इससे सभी मनोरथ पूरे हो जाते हैं। जो व्यक्ति भगवान शिव की पूजा करते हैं त्रयोदशी के दिन उनकी हर मनोकामना पूरी हो जाती है। त्रयोदशी तिथि के दिन सूरज उगने से पहले स्नान करके वस्त्र धारण कर लें एवं संकल्प करें। शिव मंदिर में जाकर के शिवलिंग पर अथवा घर पर ही बेलपत्र, अक्षत, धूप, दीप, गंगाजल आदि से भगवान शिव की आराधना करें। शिव जी की कृपा पाने के लिए भगवान शिव के मंत्र ओम नमः शिवाय की एक माला कम से कम जाप करें। प्रदोष वेला में फिर से भगवान शिव का पंचामृत से अभिषेक करने के बाद गंगा जल से मिले हुए शुद्ध जल से भगवान का अभिषेक करें। शिवलिंग पर समी, बेलपत्र, कनेर, धतूरा, चावल, फूल, धूप, फल, पान, सुपारी अर्पित करें। उसके बाद शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करें।
शिव चालीसा का पाठ करें, वहाँ पर कपूर का दीपक भी जलाएं। शास्त्रों में शिव जी को शनिदेव का आराध्य माना गया है, इसलिए शनि प्रदोष शिव जी की पूजा करने से आपकी समस्त मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं और शनि के अशुभ प्रभावों से भी रहित सहायता मिलती है, राहत मिलती है। मान्यता है कि इस व्रत के प्रभाव से संतान संबंधित परेशानियां भी दूर हो जाती हैं। पुराणों के अनुसार प्रदोष के समय भगवान शिव कैलाश पर्वत पर नृत्य करते हैं। इसी वजह से लोग शिव जी को प्रसन्न करने के लिए pradosh vrat किया करते हैं। जो व्यक्ति pradosh vrat के दिन इस प्रकार से पूजन करते हैं और इस कथा को सुनते हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। ओम नमः शिवाय।